खबरपटना से जहाँ पटना के गांधी मैदान में रावण वद्ध से पहले ही रावण का पुतला धाराशाही हो गया बताया जा रहा है कि 7 अक्टूबर को मैदान में रावन का पुतला खड़ा किया गया था लेकिन कारीगरों ने जैसे ही पुतले को सीधा किया तो तुरंत ही गिर पड़ा वहीं रावन का पुतला गिरने से प्रशास्तिक अधिकारियों में हरकम मच गया अधिकारियों ने मौके पर पहुंचकर घट नस्तल का जायजा लिया हलाकि रावन का पुतला गिरने से किसी के हताहत होने की कोई जानकारी नहीं मिली है फिलाल राच से ही रावन के पुतले की मरमत का काम तेजी से किया जा रहा है